स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे की तरफ से आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिसशिप आई थी। रायपुर से भी आई थी, नागपुर से आई थी एंड बिलासपुर डिवीजन से भी आई थी। तो इसमें से रायपुर डिवीजन का first and second document verification भी हुआ था एंड सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद बहुत सारे कैंडिडेट जो है इसकी ज्वाइनिंग का वेट कर रहे थे। तो अभी ज्वाइनिंग के लिए जो है पूरा आ चुका है यहाँ पे लिस्ट ज्वाइनिंग का एंड उसमें ज्वाइनिंग डेट भी आपका लिखा हुआ है एंड कब किसको ज्वाइन करना है। इसके साथ साथ आप सभी को मेल भी आए हैं। तो आज वही लिस्ट देखने वाले कंप्लीट जो ज्वाइनिंग का है, आप लोग भी इसमें अपना नाम चेकआउट कर सकते हैं। एंड अगर आपका नाम है तो उन सभी को कंग्रेचुलेसन्स जो इसमें सेलेक्ट हुए हैं। जो नहीं सेलेक्ट हुए प्लीज़ आप लोग जो भी और अप्रेंटिस नई आई है उसमें आप लोग अप्लाई कर दीजिए। लाइक ईस्टर्न रेलवे है, पीएलडब्ल्यू पटियाला है एंड अगर आप साउथ से बिलोंग करते हैं साउदर्न रेलवे की तरफ से भी अप्रेंटिसशिप आई हुई है। अगर आप सेलेक्ट हुए होंगे तो कुछ इस तरह से आपको मेल आया होगा। It is inform with congratulation that you have been selected for the engagement of act apprentices in DRM office Raipur और वैगन रिपेयर्स ऑफ रायपुर। दोनों इसमें अप्रेंटिसशिप थी फॉर द ईयर ऑफ 2022-23। Be prepared for the necessary action by reading the attached letter and description carefully. यहाँ पे देखिए लेटर अटैच है इस तरह से। ये कैंडिडेट शुभम थे जिन्होंने हमको ये फॉरवर्ड किया था एंड इस लेटर को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बीस दस दो हज़ार बाईस यानी बीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को जारी किया गया लेटर है। इसमें आप देख सकते हैं लिखा है कि नोटिफिकेशन कब आया था, ये पच्चीस चार दो हज़ार बाईस यानी पच्चीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को आया था। छः सौ छियानवे और नौ सौ सैंतीस टोटल एक हज़ार तैंतीस पोस्ट I think apprenticeship की थी इसमें, जिसमें रायपुर डिवीज़न में छः सौ छियानवे था और तीन सौ सैंतीस था आपका W R S wagon repairs of Raipur के लिए। इसमें जो सेकेंड प्रोविजनल मेरिट लिस्ट थी, ठीक है, वो दो बार जारी की गई थी एंड उसमें जो वैकेंसीज थी उसके बेसिस पे मेरिट बेस पे अभी यहाँ पे आपका बनाया गया है, शॉर्टलिस्ट किया गया और ये फाइनल Joining Merit List है। इसमें देखिए are placed in the second provisional merit list against the trade applied and against the respective community. यहाँ community wise and trade wise आपका जो है फाइनल जो है Joining Merit List जारी किया गया। ये कोई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं है, ये Joining Merit List है। इसमें अगर आपका नाम है तो आप डायरेक्टली अब जाके ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ वेल्डर में कैटेगरी वाइज है, एसटी का है, फिर एससी का, फिर ओबीसी का, फिर अनरिजर्व का। इसी तरह आप नीचे देख सकते हैं जो आपका ट्रेड हो ना आप उसमें चेकआउट कीजिएगा, क्योंकि इसमें सर्च का ऑप्शन जो है ना स्कैन कॉपी है, इसलिए ये चीज़ इसमें इनेबल नहीं है। तो आप लोग क्या चेक करेंगे, इसमें अपने ट्रेड में जाके आप लोग अपनी कैटेगरी में अपना नाम यहाँ पे चेकआउट कीजिएगा। टर्नर का देखेंगे डीआरएम ऑफिस रायपुर के लिए है। इसके बाद और नीचे आप आ जाएंगे, फिटर का है डीआरएम ऑफिस रायपुर का, यहाँ पे ज्वाइनिंग दिया हुआ है। अनरिजर्व का कैटेगरी वाइज है पूरा ज्वाइनिंग, पहले SC, OBC, unreserved, then EWS, ठीक है। स्टेनो इंग्लिश में आप देखेंगे स्टेनो हिंदी का भी है। फिर यहाँ से आपका देखें डीआरएम ऑफिस रायपुर, ये कंप्यूटर ऑपरेटर का कोपा का है, health sanitary inspector, machinist, mechanic diesel, मतलब जितने ट्रेड थे सभी के लिए यहाँ पे जारी किया गया। अब यहाँ से स्टार्ट हो जाता है डब्ल्यू आर एस का, फिटर का है डब्ल्यू आर एस यानी वैगन रिपेयर्स ऑफ रायपुर का। ये भी Joining Merit List है। अगर आपने रायपुर के लिए अप्लाई किया था और आप सेकेंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पार्टिसिपेट किए थे तो आपका भी नाम इसमें हो सकता है। ज़रूर आप अपना नाम इसमें एंड जो आपका मेल आया उसमें चेकआउट कर लीजिएगा। साथ ही ये लिस्ट हम आपको tech study ITI YouTube channel, sorry जो टेलीग्राम चैनल है उस पर भेज देंगे, तो वहाँ अगर आप ज्वाइन कर लेंगे तो ये लिस्ट आपको वहाँ पे भी देखने को मिल जाएगी। एंड चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जिससे आपको ऐसी सारी अपडेट एंड इन्फॉर्मेशन जो है मिलती रहे। नीचे आप देखेंगे पूरी लिस्ट है एंड इसमें बहुत सारे कैंडिडेट जो हैं सेलेक्ट हुए हैं। इसके नीचे ज्वाइनिंग का इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, जब आप ज्वाइन करने जाएंगे तो क्या-क्या लेके जाना है। देखिए, जब भी आप रिपोर्ट करेंगे तो आपको ओरिजिनल कॉपी ले जानी आधार कार्ड की, पैन कार्ड की, बैंक अकाउंट नंबर यानी बैंक पासबुक की, नेशनलाइज बैंक का होना चाहिए, ठीक है। And submit the photocopy of the same and two passport size photo. इन सब का ओरिजिनल ले जाना है, इनकी फ़ोटो कॉपी ले जानी है एंड साथ में दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो भी जमा करना है। बिना Aadhaar card, PAN card and bank passbook और दो फोटो के फर्दर प्रोसेस आपका नहीं होगा, आपकी ज्वाइनिंग वहाँ पे नहीं कराई जाएगी, ठीक है। Candidate who are not found eligible document verification and not fit in medical test but their name appearing in the list due to typographical error may ignore this offer and do not turn up for further process. अगर आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने आप गए थे बट आपने मेडिकल या आपका कोई डॉक्यूमेंट नहीं रहा हो, आप अनफिट किए गए हो वहाँ पे, एंड आपका अगर यहाँ पे गलती से नाम टाइप हो गया हो तो आप उसे मत मानिएगा अपना सिलेक्शन एंड आप मत जाइएगा आगे के प्रोसेस के लिए, ठीक है। इसके अलावा है यहाँ पे if it is notice that the candidate furnishing wrong information, अगर आप कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन या फेक सर्टिफिकेट ले जाएंगे तो आपकी ट्रेनिंग को टर्मिनेट किया जा सकता है। कहाँ पे रिपोर्ट करना है देखिए, senior DPO office, personnel branch, DRM office, near Waltair gate, SAC railway, Raipur. Pin यहाँ पे दिया हुआ है। दस बजे से लेके पाँच बजे तक ज्वाइनिंग होगी। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट के साथ यहाँ पे शेड्यूल दिया हुआ है, आपको चले जाना है, ठीक है। सात ग्यारह दो हज़ार बाईस यानी सात नवंबर को यहाँ पे फिटर को बुलाया गया है, नौ नवंबर को वेल्डर और टर्नर को, दस नवंबर इलेक्ट्रीशियन और ग्यारह नवंबर को stenographer Hindi English, COPA, health sanitary inspector, machinist, mechanic diesel and RAC trade को बुलाया गया है। एड्रेस नोट डाउन कर लीजिएगा, बाकी आप मेल चेक कर लीजिएगा, उस पर आया है ये। नीचे आप देखेंगे चौदह नवंबर को बुलाया गया fitter, machinist, turner, electrician, COPA को डब्ल्यू आर एस यानी वैगन रिपेयर्स ऑफ रायपुर में अगर आपका सिलेक्शन हुआ है तो आपको चौदह नवंबर को जाना है और वेल्डर को यहाँ पे सोलह नवंबर को जाना है, ठीक है। आप ये नोट डाउन कर लीजिएगा, आपको कोई टी ए डी ए नहीं मिलेगा वहाँ रिपोर्ट करने का। एंड इसके साथ साथ यहाँ क्लियरली लिखा हुआ है कि आपको कोई लॉजिंग, बोर्डिंग, मेस या कोई भी ऐसा अरेंजमेंट रेलवे की तरफ से नहीं मिलेगा। ये सब कुछ आपको खुद से अरेंज करना होगा, आपको सिर्फ और सिर्फ रेलवे की तरफ से स्टाइपेंड मिलेगा। अगला बोला गया अदर टर्म्स एंड कंडीशन जो आपकी इस नोटिफिकेशन में दी गई थी वही रहेंगी, इनमें कोई और बदलाव नहीं किया जाएगा, ठीक है। नीचे यहाँ पे देखेंगे प्रिय आवेदक, यहाँ आपको एक जस्ट दिया गया है कि डीआरएम कार्यालय ये हेतु नियोजन के संबंध में सेम चीज़ आपको लगभग वो हिंदी में मिल जाएगी, ठीक है। कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं, जैसे प्रमाण पत्र जांच के दौरान दसवीं की मार्कशीट, सर्टिफिकेट, ये सब कुछ यहाँ अगर आप नहीं ले जाते तो सेम चीज़ लगभग आपको यहाँ पे वही हिंदी में दी गई है, ठीक है। बाकी ऐसा इसमें कुछ नया नहीं है। एक चीज़ और बोला गया है कि आवेदक जो हैं, जो वहाँ आप जा रहे हैं तो आप क्या करें, एक से दो महीने की जो रहने खाने की अपनी व्यवस्था है ना, उसे सब कुछ करके जाएं, क्योंकि प्रथम माह या एक माह का जो प्रशिक्षण है ना, उसके बाद ही आपको स्टाइपेंड की राशि जो है आपके अकाउंट में आएगी, अदरवाइज़ आप वहाँ मुश्किल में पड़ सकते हैं। तो प्लीज़ आप लोग क्या करें, इसे एक दो महीने का अपना खर्च जो है उसको वहाँ पे लेकर जाएं, ठीक है। यदि कोई आवेदक निर्धारित तिथि पे उपस्थित नहीं हो पाता, किसी अन्य दिवस में उपस्थित होता है, तो देर से उपस्थित होने का कारण का आपको एक आवश्यक दस्तावेज लेके जाना होगा। यहाँ एग्जाम्पल के लिए हम आपको बता दें, मान लीजिए आपकी रिपोर्टिंग है चौदह नवंबर को, बट आप पंद्रह या सोलह को पहुँचते हैं, तो आपको क्यों लेट हुआ, क्या रीज़न था, उसका एक आपको प्रॉपर दस्तावेज़ लेके जाना होगा, अदरवाइज़ आपकी ज्वाइनिंग में जो है प्रॉब्लम हो सकती है। तो उम्मीद करते हैं सारी इन्फॉर्मेशन एंड जानकारी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा किनका किनका रायपुर में फाइनल सिलेक्शन ज्वाइनिंग के लिए हो गया है। Thank you very much, मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो में। तब तक आप सभी लोग बने रहिएगा चैनल पे। हाँ, यहाँ पर एक बात आपसे हम और बता दें, अब इसमें अगर क्या होगा कि मान लीजिए आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, अगर इसमें से भी अभी कुछ कैंडिडेट नहीं ज्वाइन कर सकते हैं तो इसका एक और मेरिट लिस्ट यानी फाइनल Joining Merit List आ सकता है। तो उसका जैसे ही कोई अपडेट आएगा हम आपको चैनल पे ज़रूर बता देंगे, अगर उससे रिलेटेड कोई अपडेट आता है तो। बाकी जो भी अपडेट आती रहती है आईटीआई से रिलेटेड, जॉब की, अप्रेंटिसशिप की, वो सारी अपडेट आपको यहाँ मिलती रहती है। अगर आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस नहीं होनी पाएगी। हो सकता है एक दिन लेट मिलेगी, लेकिन मिल जाएगी आपको टाइम से पहले। Thank you.